नमस्कार बैंव अभिशेक त्यागी पहले दो टेस्ट मैच हानने के बाद भईया बबंडर मच गया है टीम इंडिया में खबर है कि तीसरे टेस्ट मैच में जो कि मुंबई के बानखेड़े स्टेडियम पर खेला जाएगा उस तीसरे टेस्ट मैच में बहुत बड़ा तक्त पलट होने वाला है और टीम इंडिया में तीन बड़े खिलारी बाहर होने वाले हैं यह खबर है कि टीम इंडिया से तीन बड़े खिलारी बाहर हो सकते हैं तीसरे टेस्ट मैच से गंभीर जो है बिलकुल परिशान है बिसी से एका सेलेक्शन कमेटी में खलबली मची हुई है क्योंकि इस तरीके कंऊ किसी को नहीं थी कि भाइश सब सूरती दो टेस्ट मैं इस तरीके से तीम इंडिया हरेगी क्योंकि अब तो डाइस्ट ने पहुंचने पर भी संकट मन रहाने लगा है अब तो यह भी इमल यहाई का नभी उहने के बार तो चलिए beide थी कि हम न्यूजिलेंड को हरा देंगे आसान लग रहा था लेकिन न्यूजिलेंड ने जिस तरीके से क्रिकेट खेला है जिस अंदाज में न्यूजिलेंड ने शुरुवात के दो मैच इस टीम इंडिया को हराए हैं अब तो ये भी खत्रा मन रहाने लगा है कि हम डबलू ट बदलाव होते हुए नजर आ रहे हैं चलिया आपको संभावीत प्लेइंग 11 एक बार दिखा देते हैं चरचा करेंगे कि क्या संभावीत प्लेइंग 11 हो सकती है तीसे टेस्ट मैच मेंद संभावीत प्लेइंग गर किया है कि रोईषवात कफटान रहेंगे और बॉर्डर गावस का ट्रोफी की एहमियत को समझते हुए रिशब पंत को की जरूरी है उन कंडिसंस में तो रिशब पंत को एक टेस्ट मैच का आराम दिया जा सकता है और धुरूज रेल को मौका दिया जा सकता है ये बड़ी खबर है रविंद्र जड़ेजा क्योंकि बैटिंग और बोलिंग से फेल रहे हैं उतना बहतर परफॉर्मेंस रविंद्र जड़ेजा ने नहीं किया है तो ऐसे में रविंद्र जड़ेजा की जगा अक्षर पटेल को मौका दिया जा सकता है अश्विन रहेंगे आकाश दीप रह सकते हैं जस्पीत बुमरा की जगा मोहमद सिराज को मौका दिया जा सकता है जो कि जस्पीद बुम्रा को लेकर भी टीम इंडिया है सोच रही है कि बॉर्डर गावस का ट्रोफी से पहले जस्पीद बुम्रा को एक छोटा सा आराम दे दिया जाए ताकि जस्पीद बुम्रा थोड़े से फिट नजर आए बॉर्डर गावस का ट्रोफी में तो ऐसे में मुहमद सिराज को आकास दीब के साथ मैदान पर उतरा जा सकता है और रविंद्र जड़ेजा की जगा अक्षर पटेल जो इस वक्त फोम में भी है तो ऐसे में अक्षर पटेल को मौका दिया जा सकता है तो तीन बदलाव होंगे रविंद्र जड़ेजा की जगा अक्षर पटेल आ सकते हैं और मौमद सिराज आ सकते हैं जस्पीर बुमरा की जगा ये तीन बदलाव आपको तीसरे टेस्ट मैच में नजर आ सकते हैं और जाहर तो पते के बदलाव ज़रूरी भी हो लेकिन उसके बाबजूद अगर टीम इंडिया ओस्टेलिया के खिलाब बहतर परफॉर्मेंस करती है मैं तो बोलता हूँ कि ओस्टेलिया के खिलाप अगर हम जीत भी नहीं पाते हैं डो भी मैच होते हैं तो भी टीम इंडिया अपने उन पोइंट्स पर रुकी रहेगी यहां पर बहुत जरूरी है यह चीज़ समझेगा हमाई ओस्टेलिया से खत्रा है क्योंकि ओस्टेलिया दूसरे नंबर पर है तो पहले नंबर पर टीम इंडिया है दूसरे नंबर पर उस्टेलिया के खिलाब जो हमाई सीरीज होगी वह उस्टेलिया की भी आखी होगी हमारी भी आखी होगी डबलू टीसी से पहले ऐसे में austria को अगर हम रोक भी देते हैं अगर पांच मैचों की सरीज में दो दो की बराबरी पर भी टीम इंडिया आती है तो टीम इंडिया और austria के बीच में final हो सकता है डबन, टीसी का लेकिन अगर austria हमें सारे match ढरा देती है या फिर चार एक से उस्टेलिया जीच जाती है तो श्रिलंग का उपर आ सकती है तो आपका इस बदलाओ को लेकर क्या कहना क्या आपको लगता है कि वास्ता में बॉर्डर गावस का ट्रोफी हमारे लिए बड़ी एहम है और क्या उसके लिए रिशब पंतो जस्पित बुम्रा को आराम देना सही होगा इस तीसे टेस्ट मैच में कमेंट करके बताएगा और तीसे टेस्ट मैच की प्लेइंग 11 आप क्या चाहते हैं वो भी कमेंट बॉक्स में बताएगा वीडियो चल लगी हो तो लाइक कोशे जरू करिएगा चैनल को सब्सक्राइब करिएगा अपडेट मिलते रहेंगे थैंक्यो अरे मच